So hey guys, welcome back to the channel. इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि इस चालीस छप्पन के Charging module से हम एक साथ में कितने बैटरी को charge कर सकेंगे। आपके मन में बहुत बार ये सवाल ज़रूर आया होगा कि हम कितने connect करके charge कर सकते हैं, कहीं ज़्यादा हम Battery Charge कर लेंगे तो ये ख़राब तो नहीं हो जाएगा। तो वेल गाइज, वही सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आप लोगों से डिस्कस करूंगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। गाइज, ये है टी सी चालीस छप्पन का Charging module, जिसमें से हम 5 वोल्ट का माइक्रो यूएसबी जैक से इनपुट पावर सप्लाई देते हैं चार्जर से, और यहाँ से 3.7 वोल्ट की लिथियम आयन बैटरी या तो फिर कोई भी बैटरी 3.7 वोल्ट की charge होती है। यहाँ पर इस वाले किट में सेफ्टी प्रोटेक्शन दिया हुआ रहता है। अगर आप रिवर्स पोलैरिटी connect कर देते हो, बैटरी का नेगेटिव वाले को पॉजिटिव में और पॉजिटिव को नेगेटिव में, तो ये खुद को ख़राब कर लेगा, लेकिन बैटरी को ब्लास्ट या फिर ख़राब नहीं होने देगा। यहाँ पर और भी फंक्शन दिया हुआ रहता है कि अगर बैटरी फुल charge हो जाएगी तो उसमें से एक एलईडी जलेगी ब्लू कलर की, और जब charge हो रही होगी बैटरी तो उस टाइम पे रेड कलर की एलईडी जलेगी। तो बात कर लेते हैं गाइज, ये जो मॉड्यूल बनाया गया है एक बैटरी के लिए लगभग वह एक हज़ार एम एच की बैटरी हो, बारह सौ एम एच की बैटरी हो या दो हज़ार एम एच की बैटरी हो, एक बैटरी आप आसानी से charge कर पाएंगे, बहुत ही ईजिली अच्छे से charge हो जाएगा विदाउट एनी हीटिंग प्रॉब्लम के। लेकिन आप अठारह सौ एम एच के दो बैटरी या फिर बाईस सौ एम एच के दो बैटरी को parallel में connect करोगे तो क्या होगा कि parallel में connect करने पे, parallel क्या होता है कि बैटरी के पॉजिटिव को पॉजिटिव से और बैटरी को नेगेटिव को नेगेटिव से connect करने पे parallel में connect हो जाएगा। parallel में connect होने से क्या होगा कि वोल्टेज हमारा सेम रहेगा दोनों बैटरी का, लेकिन जो एम्पियर है, जो एम ए एच है, बैटरी का पावर है, वो दो गुना हो जाएगा। जैसे कि अठारह सौ एम एच की एक बैटरी है, दूसरी बैटरी भी अठारह सौ एम एच की है, तो ये अठारह दूनी छत्तीस सौ एम एच की बैटरी हो जाएगी हमारी, ये दोनों को parallel में connect करने के बाद। लेकिन वोल्टेज हमारा 3.7 वोल्ट ही रहेगा, तो हम उस कंडीशन में इसमें लगा करके charge कर सकते हैं। गाइस, दो बैटरी, तीन बैटरी, चार बैटरी, पांच बैटरी भी हम इसमें लगा करके charge कर सकते हैं parallel में connect करके। लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि इस तरह से connect करके अगर आप charge करेंगे तो ये जो हमारा Charging module है वो हीट होगा। आप जितना बैटरी को parallel में connect करेंगे उतना ज़्यादा हीट होगा। इसीलिए आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एक एक करके charge करना, ताकि जो मॉड्यूल है उस पर भी इम्पैक्ट ना पड़े और ख़राब नहीं होगा।
तो आपको यह क्लियर हो गया होगा आई होप कि कितना बैटरी हम connect कर सकते हैं। कुछ और भी बातें जान लेते हैं इस मॉड्यूल से रिलेटेड ही। गाइस, जो बैटरी होती है उसको आप सीरीज में कभी भी connect करके इसमें से charge मत करना, क्योंकि जब आप सीरीज में batteries को connect करोगे तो वोल्टेज हमारा बढ़ जाएगा। वोल्टेज यानी कि 3.7 इस साइड, 3.7 इस साइड, तो कितना हो जाएगा 7.4 वोल्ट हो जाएगा, जबकि इनपुट में इसको 3.7 वोल्ट वाली बैटरी ही connect करना होता है। तो सीरीज में कभी मत connect करना, जब भी charge करना होगा अगर आपको एक साथ में दो दो बैटरी तो charge कर सकते हो, लेकिन क्या होगा कि टाइम ज़्यादा लगेगा। टाइम ज़्यादा इन द सेंस कि अगर एक बैटरी को फुल charge होने में एक घंटा लगता है, वहीं पे अगर आप दो बैटरी को parallel में connect करके charge करोगे तो दो घंटा लगेगा इस मॉड्यूल को इस बैटरी में charge करने के लिए। वहीं पे तीन बैटरी charge में लगाओगे तो तीन घंटा लगेगा, चार घंटा लगेगा, जितना एम एच जितना बैटरी लगाओगे उतना टाइमिंग बढ़ता जाएगा। तो वैसा ही मैं आप लोगों को सजेस्ट कर चुका हूं कि एक एक करके बैटरी को charge करोगे तो मॉड्यूल पे भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। तो बस वही है, टाइमिंग वही लगने वाला है। बस आप क्या करना कि ये वाला जो कवर है, इस वाले कवर में बैटरी को आप लगाते जाना, charge करते जाना एक एक करके। बैटरी फुल हो जाएगी तो यहाँ पे ब्लू कलर की एलईडी जल जाएगी। तो कुछ इस तरह से इस charging module से आपको क्लियर हो गया होगा कि आप एक charging module से कितने बैटरी को charge कर सकते हो। तो आई होप गाइस ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई तो इस वीडियो को LIKE कर देना और चैनल में नए हो तो चैनल को भी SUBSCRIBE कर देना। बाय, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। मैं यहाँ पे चाहूँगा तो इन तीनों batteries को parallel में ऐसे connect किया हूँ, तो इन तीनों batteries को यहाँ पे connect करके charge कर सकता हूँ।